हाई गाईज हैप्टी टिवाली टू आल अफ यू और आज में फेस्टिवल से लेटीड एक रेसिपी बनाऊंगी वह है पनी टिकका तो बहुत यमी होदा है एंड फेस्टिवल्स में हमको अच्छी रेसिपी जरूर चाहिए अपने फैमली मेंबर्स के साथ और अपने बच् के साथ हर एक फेस्टिवल को अच्छे से एंजॉय करना चाहिए तो लेस्स टार्ट हाव जो भी प्रिपार पनी टिकका एट हों तो गाईज मैंने आपर 200 ग्राम बाड़ा दहे लिया है तो फर्स्ट अफर पुट दर कर लेंगे स्मूथ कर लेंगे इसमें कुछ भी लंस न एक्रिप्टा प्रिप्राश्ण आट तो आध अपंच ओ अ अधी आध और वावत टी स्पून अव्य लाल कष्मिरी मेर्च आगपनाट थी एस्पून और गरम मेंसाला सॉल्ट अराउंड वन टी स्पून एंड वन टी स्पून अराउंड ओल वेजिटेबल ओल है ये आप चाहें तो ओलिव ओल का भी इस्तमाल कर सकते हैं एक नाइस मिक्स देंगे ताकि सारे नसाले अच्छे से मिल जाएं थोड़ी सी मैं कश्मीडी लामिक और डालोंगी जिसे एक पर्फेक्ट रेड कलर और आये मिक्स देंगे नाव इंटो इस आइड सम लेमन जूस अराउंड वन टेबल स्पूम एक नाइस मिक्स देंगे अब हम इसमें अद्रक लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट आड करेंगे तो देखें यहाँ पर मैंने दो हरी मिर्ची ली है और तीन चार बड़े-बड़े अद्रक के टुकडे लिये हैं एक एक इंच के और यहाँ पर मैंने 15-20 लहसुन की कल्या ली है तो मैं इनका ताजा पेस्ट बनाऊंगी आप चाहिए तो जो मार्केट में मिलता है आप उसको भी उस कर सकते हैं बड़ पनी टिका में मुझको फ्रेश जो पिसर हुए मसाले होते हैं वह अच्छे लगते हैं तो सिबसे पह अब ही में यह जो मारा अद्रक है इसका भी मैं पेस बना लेकिए और आप मिर्ची का भी तो देखिए गाई यह मारी मिर्ची और अद्रक का भी पेस सेयार हो चुका है इसको भी आप कर लेता है एक टाइस मिक्स देंगे नाओ वी विल एड़ वन बाइवन और फूट्स और वेजी और यह पनी टिका है तो पनी तो आड़ करेंगे ही तो सबसे पहले यहाँ पर पनीर आड़ कर लेती हूँ तो यहाँ पर मैंने आ रहा हूँ 300 ग्राम्स पनी लिया था इसके मैं क्यूब्स काट रही हूँ कि देखें इसमें से मैं 34 करोंगी काफी डेलिकेट है तो आराम से उसके क्यूब्स निकालिए इनको भी हम एड़ कर देंगे हम एक नाइस मिक्स देंगे और पनी काफी डेलिकेट होता है तो ध्यान से और अब हम इसमें बैल पेपर जाट करेंगे तो यहां पर मैंने रेड ग्रीन एंड यलो बैल पेपर यूज की है आपके पास जौन सी अविलेबल हो आप वो यूज कर सकते हैं इनके भी हम स्क्वेर पीसेज निकालेंगे इसे बिसीट कर लिए जी अच्छे से इसको भी रिमूव कर लेता है इनके भी हम स्क्वेर पीसेज निकाल लेता है तो यहां पर मैंने थी फोर्थ रेड बैल पेपर यूज की है इसको भी आट कर देते हैं तो जो हमारा पनी टिका है तो डिफ्रेंट डिफ्रेंट कलर यूज करने से काफी ब्यूटिक रिखेगा तो आप भी कुशिश करें कि ज्यादा से ज्यादा कलर फुल वेजटेबल्स यूज करें तो मैंने थी फोर्थ ही यलो बैल पेपर एड किये है अग हम इसमें एड करेंगे ग्रीन बैल पेपर इसके भी हम क्यूब्स काटेंगे इसकी भी यह जो एक्स्ट्रा स्किन है इसको अटा ली जए और अगा स्क्वेर पीसिस काटते हैं तो गाइस यह एड हो गई हमारी ग्रीन बैल पेपर एक नाइस मिक्स दे देते हैं अब मैं इसमें अनियन एड कर देती हूं अनियन के भी हम क्यूब्स काटेंगे इसमें अब यहां से हम जो मोटे मोटे पीसिस निकलेंगे निकालेंगे छोटे पीसिस इसमें नहीं रखेंगे एक और लग कर लेता है एक एक पीस अलग करके मैं एक और अनियन ले लेती हूं इसके भी हम स्कुएर पीसिस निकालेंगे इतने काफी रहेंगे एक और बार नाइस मिक्स दे लेता है ताकि सारी वैदीस पर अच्छे से जो दही है वो कोट हो और अब मैं इसमें एट करूंगी पाइनेपल मुझे पाइनेपल का टेस्ट पनी टिका में बहुत अच्छा लगता है जैस और आप भी इसको जरू ठीक करके देखेगा लगा इसकी आउटर कवर निकाल लेजें कि इसके भी हम पनीर की तरह क्यूब्स करेंगे इसके भी हम पनीर की तरह क्यूब्स करेंगे यह जो बीच वाला हाट पार्ट है इसको रिमूव कर लेता है अब मैं पेसे को एड़ कर दूँगी इसको बहुत अब इसको बहुत अचाएगा अब मिक्सों धेंगे करना जाएग अब मेंशा शोगिए अब आप जाएगे आप जाएगे फुर्ट ऊपक्राइट को लोगशाइध्सान दूपकश श्यूंपक्राइट अच्छा अच्छा यह कश्यू में गरशा अच्छा आपके तरह को अदो धेटा हैगे व्याटे श् आराउंड 45 मिनट्स हो चुके हैं तो अम हम इनको सेखेंगे मैं आपर पैन गरम होने रख देती हूं पर प्रसस में तेलाइट करेंगे और एक ब्रेश की हल्ट से खोट कर देंगे और अब हम अपने पनीटिक का अरेंज कर लेते हैं यहां पर मैंने कुछ साथे स्ट्रिक्स ली हैं तो मैंट करेंगे सबसे पहले मैंट करूंगी शिम्ला मिर्च लाल शिम्ला मिर्च फिर एक प्यांच फिर पैनेपल अगें एक प्याज का पीज और एक हरी शिम्ला मिर्च और अब एक पनीट का पीज और वापर से हम उसी ओडर को रिपीट करेंगे एक शिम्ला मिर्च एक प्याज का पीज एक रेड बेल पेपर एक और पनी क्यूब लगा लेते हैं और यलो बैल पेपर भी लगा लेते हैं प्याज तो इस तरीके से हम अपने पनी टिके की सारी साते स्टिक्स को तियार कर लेंगे तो गाइस अभी देखे हमारा पान भी होट हो चुका है गैस को भी स्टिक एड कर देंगे और थोड़ा सा हम ओल स्पेड कर देंगे जाड़ा नहीं अभी हम इनको धक्र रख देते हैं अराउंड पो वन मिनट दैन मैं इनको फ्लिप करोंगी अबर इसको पलट लेते हैं और इसको हम ऐसे ही चारो तरफ से पलट पलट के सेखते रहें तो काई अभी हमारे पनितिक का अलमूर्स यार होने वाले हैं देखें इनको नाइस ब्राउन कलर आ चुका है इसको निकाल देते हूं आइस देखां आपने इसको बनाना कितना इजी है तो बस आप मैं इसको निकाल देते हूं कर दोए कर दोए कर दोल स्क्रेश